बिग बॉस ने अब बहुत बड़ा गेम खेल दिया है। बिग बॉस ने इस हफ्ते के लिए उन तीन कॉन्टेस्टेंट को Nominate कर दिया है जो पूजा भट्ट और उनकी टीम के लिए खतरा हो सकते थे। तो क्यों किया गया है Nominate और किस बात की मिली है सज़ा, क्या है पूरी खबर हम आपको बताएंगे TV Dhamaka पर। लेकिन अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सबसे पहले सब्सक्राइब कर लीजिए। आप जानते ही हैं कि इस हफ्ते के लिए मिडनाइट एविक्शन जो है हो चुका है और वो एविक्शन हुआ है आलिया का। लेकिन आलिया के जाने का मतलब ये बिल्कुल नहीं कि अब इस हफ्ते से कोई भी नहीं जाएगा। यहाँ पर एक बहुत बड़ी सज़ा जो है अब Fukra, जिया और आकांक्षा को मिली है। इन तीनों को बिग बॉस ने सीधे-सीधे Nominate कर दिया है क्योंकि इनकी गलती है कि ये लोग नॉमिनेशन डिस्कस कर रहे थे। तो एक बात तो तय है कि अब बिग बॉस ने इन तीनों को Nominate करके एक बड़ा गेम खेल दिया है। ये तीनों जो है खतरा हो सकते थे पूजा भट्ट और उनकी टीम के लिए। तो क्या ऐसे में इसीलिए इन तीनों को Nominate किया गया? क्योंकि जब ये तीनों नॉमिनेशन की बात कर रहे थे उस समय भी Fukra बार-बार यही कह रहा था कि पूजा भट्ट का अगला टारगेट या तो अब जिया होगी या फिर आकांक्षा, क्योंकि पलक और आलिया का पत्ता तो कट ही चुका है। तो आपको क्या लगता है कि यहाँ पर नॉमिनेशन डिस्कस करना भारी पड़ा या फिर पूजा भट्ट के नाम से बात करना इनको भारी पड़ा है? हम आपको बता दें कि घर में ये नया नहीं है कि पहली बार नॉमिनेशन डिस्कस हुए हो, इससे पहले भी कई बार नॉमिनेशन डिस्कस हुए, लेकिन बिग बॉस ने इतना कड़ा कदम पहले कभी नहीं उठाया। आप इस पर क्या कहेंगे, कमेंट करके ज़रूर बताएं।